भूमी रायपूर में भूमी का उप्योग हम जानते हैं कि ग्रामीड इलाकों में भूमी मुख्य रूप से खेती के लिए इस्तमाल की जाती है और लोग खेतों के आसपास गाओं में रहते हैं शहरों को ऐसी जगों के रूप में पहचाना जाता है जहां खेती बाड़ी से हटकर अन्य गतिविधियां जैसे प्रमुख बाजार, इस्थान और व्यवसाय होते हैं जो अनेक प्रकार की सेवाओं और सरकार के प्रशासनिक कार्यालों के लिए इस्थान उपलब्द कराते हैं भूमी का इस्तमाल इमारतों, कारखानों, दुकानों, बाजार, स्कूल, अस्पताल, कार्यालेों आधी को इस्थापित करने के लिए किया जाता है शहरी छेत्रों में रहने के लिए आवश्यक कई तरह की सेवाएं जैसे सडके, पानी का वित्रण, बिजली, बस यातायात के साधन, आदी सरकार द्वारा उपलब्ध कराये जाते हैं कुछ इलाकों में केवल सरकार ही सेवा प्रदान करने वाली होती है जबकि अन्य इलाकों में निजी कमपनिया भी ये सेवाएं प्रदान करती हैं कुछ सालों पहले राज्य सरकार ने भूमी के इस्तमाल का ब्योरा इकठा किया और शहर में भूमी को इस्तमाल किये जाने का एक वैकल्पिक रास्ता भी सुझाया इसके अनुसार सरकार ने मनोरंजन के लिए भूमी की उपलब्धता को तीन प्रतिशत से बढ़ा कर 21 प्रतिशत करने का सुझाव दिया नगर एवं ग्राम निवेश रिपोर्ट 2013 शहर में कुछ भवनों का उप्योग उनके मालिकों के द्वारा स्वेम के लिए किया जा रहा है जबकि अधिकांश को किराय पर दे दिया गया है इन भवनों का किराया इलाकों और उपलब्द सुविधाओं के अनुसार अलग-अलग है लोग व्यवसाय करने के लिए दुकाने किराय पर लेते हैं एक और शेहरों के शौपिंग कॉंपलिक्स वा मॉल तथा प्रमुख बाजार छेत्रों में दुकानों का किराया ज्यादा होता है वहीं दूसरी और ऐसे कई स्वारोजगार चलाने वाले लोग हैं जो की गुमटी के जरिये अपना धंधा करते हैं ये गुमटिया या तो खुद की होती है या किराय पर ली जाती हैं कुछ ऐसे लोग भी हैं जो सड़क किनारे बैठ कर सामान बेचते हैं वे किराय पर दुकाने नहीं ले सकते स्वारोजगार में लगे कई लोग अपना सामान बेचने के लिए ठेले का इस्तमाल करते हैं अपना धंधा करने के लिए दुकानों और सडकों के किनारे इस्तित जगों के लिए लोगों में काफी होड होती है शहर में जमीन का वित्रण समान और सभी के अनुकूल नहीं होता इसलिए शहर के विकास की योजना बनाने में इस बात का ध्यान रखा जाना चाहिए कि सभी को रोजगार और आवास के लिए जमीन उपलब्ध हो सके श्रम, लेबर जैसा कि हमने इस अध्याय में देखा कि भूमी आजिविका का एक महत्तुपूर्ण स्त्रोथ है यह न केवल वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए आवश्यक है बलकि रहने के लिए भी जरूरी है अगर आपके पास खुद का मकान नहीं है तो आपका परिवार कहा निवास करेगा हो सकता है कि आपके परिवार को किराय के घर में रहना पड़े शहरों में रहने वाले कई परिवारों के लिए यह एक आम बात है किराय के मकानों के लिए आपको अपनी आमदनी का एक हिस्सा किराय के रूप में खर्च करना होगा रायपूर में जुग्गी बस्तियों में रहने वाले परिवारों का केवल 20% हिस्सा ही पट्टे राजी सरकार द्वारा जारी किया गया कानोंी दस्तावेज जो भूमी के असली मालिक को जारी किया जाता है पर मिली जमीन पर खुद के घरों में रहता है अन्य नागरिकों की तरह जुग्गी में रहने वाले लोगों को बुन्यादी सुविधाओं जैसे पीने का पानी, साफसफाई, मलनिकासी, सार्वजनिक स्वास केंद्र और स्कूल की जरूरत होती है रायपूर में कम आयवाले परिवार शहरी लोग कई तरह की बसाहटों में रहते हैं रायपूर नगर निगम शेत्र में रहने वाले परिवारों का लगभग 40 प्रतिशत हिस्सा बस्तियों में रहता है इनमें से लगभग आधे लोग बाहर से शहर में आये हैं सन 2012 में रायपूर में यह पता लगाने के लिए एक अध्यन किया गया कि रायपूर शेहर की कम आयवाली बस्तियों में रहने वाले लोग शेहर की जरूरतों में किस प्रकार योगदान करते हैं वृत आरेक 18.4 को देखें आप देखेंगे कि कम आयवाले परिवारों का एक बड़ा तबका सेवा व्यवसायों में लगा हुआ है जैसे घरेलू काम करने वाले, बोज़ा उठाने वाले मजदूर, दुकानों और अन्य आफिसों में सहायक के रूप में काम करने वाले आदे अध्यन के अनुसार जुग्गी बस्तियों में रहने वाले लोग महीने में औसतन 6,763 रुपय कमाते हैं इनकी पूरी आमदनी खाने की सामागरी जैसे गेहूं, तेल, सबजियां और किराना आदी पर खर्च हो जाती है ये अचानक आने वाली जरूरतों के लिए बचत नहीं कर पाते जिसके कारण इन्हें उधार लेना पड़ता है